तो दोस्तों aaj ki video main hum seekehge कि आप MS Word में पेज नंबर्स कैसे इंसर्ट कर सकते हैं बहुत ही प्रोफेशनल वे में। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास ये वाली project report है और इस project report में मैं page number insert करना चाहता हूँ पर्टिकुलर स्पेसिफिक पेज से। मतलब मैं यहाँ पे फर्स्ट फोर पेजेस में यहाँ पे रोमन page number insert करना चाहता हूँ और जो फिफ्थ पेज है यहाँ से मैं फर्स्ट नंबर से page number insert करना चाहता हूँ। तो ये मैं कैसे करूँगा? ये वाली देखिए वीडियो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए या उन सारे ऑफिस एम्प्लॉयज़ के लिए काम होएगी जो project report बनाते रहते हैं, क्योंकि हमें अक्सर MS Word में पेज नंबर डालने की ज़रूरत पड़ती है और अगर हम डायरेक्टली यहाँ पे page number insert करते हैं तो सारे पेजेस में यहाँ पे कंटिन्यूएशन में पेज नंबर आ जाता है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा बहुत ही सिंपल से ट्रिक, बहुत ही सिंपल सा ट्यूटोरियल जिसकी मदद से आप यहाँ पे पर्टिकुलर स्पेसिफिक पेज से अपना पेज नंबर डाल सकेंगे MS Word में। तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूं क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic. दोस्तों आइए सीखते हैं कि आप पेज नंबर कैसे इंसर्ट कर सकते हैं अपनी project report में, वो भी प्रोफेशनल वे में। तो सबसे पहले आप यहाँ पे बिल्कुल देखिए नीचे यहाँ पे दो बार क्लिक करिए। जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे Header एंड फुटर के सेक्शन में चल जाएंगे और आपने फुटर सेक्शन में यहाँ पे page number insert करना है। तो जस्ट मैंने यहाँ पे फुटर सेक्शन पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब आपने यहाँ पे Header एंड फुटर टैब में जाना है। जैसे जाएंगे अगर आप यहाँ पे सिंपल तरीके से page number insert करना चाहते हैं तो जस्ट आप यहाँ पे जाइए पेज नंबर में और आप बॉटम ऑफ द पेज में करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स मिल जाएंगे जिसमें आप पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं इस फॉर्मेट में इंसर्ट करना चाहता हूँ आपको समझाने के लिए, तो मैंने जैसे इस पर क्लिक किया तो आप देखेंगे आपके सारे पेजेस में पेज नंबर एक कंटिन्यूस फॉर्म में यहाँ पे इंसर्ट हो गए हैं। लेकिन ऐसा तो हम नहीं चाहते थे। हम चाहते थे कि जो फोर्थ पेज के बाद जो यहाँ पे ये वाला पेज शुरू हो रहा है यहाँ पे पेज नंबर वन से शुरू हो, ना कि फाइव से। तो आइए मैं बताता हूँ ये आपने कैसे करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ पेज नंबर को। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद Header एंड फुटर टैब में गया और यहाँ पे पेज नंबर में जाके यहाँ पे क्लिक करता हूँ रिमूव पेज नंबर। अब आपके यहाँ पे पेज नंबर रिमूव हो गए हैं। अब आपने देखिए यहाँ पे जो इंट्रोडक्शन पेज है, मतलब जो फिफ्थ पेज है, ठीक है, यहाँ से शुरू करना है अपना पेज नंबर इंसर्ट करना, मतलब वन से। तो इससे क्या करना है, आपने यहाँ पे क्लिक करना है और इसके जो पिछले वाला पेज है ना यहाँ पे क्लिक करना है बिल्कुल एंड में। और उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है होम टैब में और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा शो एंड हाइड का, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे पेज ब्रेक इंसर्ट हुआ हुआ है। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो देखिए पेज ब्रेक इंसर्ट हुआ हुआ है। अब आपने जस्ट इसके आगे क्लिक करना है और आपने एक सेक्शन ब्रेक भी इंसर्ट कर लेना है। तो सेक्शन ब्रेक इंसर्ट करने के लिए आपने यहाँ पे जाना है लेआउट के टैब में और यहाँ पे जाना है ब्रेक में और यहाँ पे क्लिक करना है सेक्शन ब्रेक नेक्स्ट पेज। जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हो गया है। और ये वाला जो सेक्शन है, अब देखिए दो सेक्शन बन गए हैं, एक ये वाला सेक्शन, ठीक है, और एक ये वाला सेक्शन। अब इसको देखने के लिए तो जैसा अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देखेंगे नीचे स्टेटस बार में देखिए सेक्शन वन लिखा आ रहा है और अगर मैं यहाँ पे नीचे क्लिक करूँ तो आप देखेंगे सेक्शन टू लिखा आ जाएगा। तो इससे क्या होगा कि आप different different page number insert कर सकते हैं हर सेक्शन में अपने हिसाब से। अब मैं अगेन यहाँ पे होम टैब में जाके शो एंड हाइड को यहाँ पे अनहाइड कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों, क्योंकि मुझे इस पेज में पेज नंबर चाहिए वन से, तो जस्ट मैं यहाँ पे जो हमारा फिफ्थ पेज है ये वाला, यहाँ पे क्लिक करता हूँ दो बार अगेन फुटर सेक्शन में, तो आपका Header एंड फुटर का टैब एक्टिवेट हो जाएगा। अब आपने एक चीज़ करनी है, यहाँ पे देखिए सेम एज प्रीवियस लिखा आ रहा है। इसका मतलब यह है कि जब भी आप पेज नंबर इंसर्ट करेंगे तो वो पिछले पेजेस से यहाँ पे लिंक होगा, चाहे आपने डिफरेंट सेक्शन इंसर्ट करा हो। तो आपने इसको हटा देना है। तो इसको हटाने के लिए आपको एक बहुत ही सिंपल सा ऑप्शन मिलता है लिंक टू प्रीवियस का, आप इस पर टिक करिए तो सेम एज प्रीवियस का ऑप्शन यहाँ पे हट जाएगा। तो जहाँ पे भी देखिए जिस सेक्शन में आपको सेम एज प्रीवियस का ऑप्शन दिखे वो आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करके इसको हटा देना है बिल्कुल याद से। उसके बाद आपने यहाँ पे पेज नंबर इंसर्ट करने के लिए जस्ट आप पेज नंबर में जाइए और नीचे आप जाइए यहाँ पे फॉर्मेट पेज नंबर में। जैसे जाएंगे आपको नंबर फॉर्मेट मिल जाएगा, तो जिस फॉर्मेट में भी आप पेज नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं वो आपने सेलेक्ट कर लेना है। अभी मैं यहाँ पे न्यूमेरिक फॉर्म में करना चाहता हूँ तो मैंने वन टू थ्री लिख दिया और यहाँ पे स्टार्ट एट पे यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया। क्योंकि मैं पेज नंबर देखिए वन से शुरू करना चाहता हूँ तो मैंने स्टार्ट एट यहाँ पे वन कर दिया, देन ओके बटन प्रेस कर दिया। अभी आप देखेंगे पेज नंबर इंसर्ट नहीं हुए, तो इंसर्ट करने के लिए अगेन आप पेज नंबर में जाइए, बॉटम ऑफ द पेज जाइए और जिस भी फॉर्मेट में आप पेज नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया ये वाला ऑप्शन, तो आप देखेंगे यहाँ पे वन से आपका पेज नंबर शुरू हो गया है, मतलब ये वाला वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। उसी ढंग से अगर मैं चाहता हूँ यहाँ पे फाइव से शुरू हो, वन से ना शुरू हो, तो अगेन मैं यहाँ पे पेज नंबर में जाता हूँ, अगेन फॉर्मेट पेज नंबर में जाता हूँ और यहाँ पे स्टार्ट एट में यहाँ पे लेट से फाइव कर देता हूँ, ओके करता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपका पेज नंबर फाइव से शुरू हो गए हैं और पिछले वाले जो पेजेस हैं ना, फर्स्ट फोर पेजेस, यहाँ पे देखिए अभी पेज नंबर कुछ भी नहीं आए हैं। अभी मैं अगेन एस्केप बटन प्रेस करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि हमारे पेज नंबर किस ढंग से इंसर्ट हुए हैं। मतलब फर्स्ट फोर पेजेस में हमारे कोई पेज नंबर इंसर्ट नहीं हुए हैं और बाकी के पेजेस में हमारे पेज नंबर इंसर्ट हो गए हैं। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप अपने Project Report में जो आपके जो फर्स्ट पेजेस है, मतलब फर्स्ट फोर पेजेस है, इसमें आप रोमन पेज नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं, मतलब वन टू थ्री एंड फोर, तो वो भी आप कर सकते हैं। अब जैसे कि देखिए मैंने एक सेक्शन यहाँ पे बना दिया था ऑलरेडी, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक तो देखिए एक सेक्शन बना हुआ ही है। तो जस्ट मैं यहाँ पे देखिए फर्स्ट पेज के बिल्कुल एंड में क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देखिए फुटर सेक्शन में चले गए। अगेन आप Header एंड फुटर टैब में जाइए, पेज नंबर में जाइए और नीचे क्लिक करिए फॉर्मेट पेज नंबर पे। उसके बाद आप नंबर फॉर्मेट इस पर रोमन नंबर सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि हमने रोमन नंबर में अपना पेज नंबर डालना है।
उसके बाद आप यहाँ पे स्टार्ट एट कर दीजिए और यहाँ पे रोमन नंबर देखिए वन आ गया। ओके बटन प्रेस करिए, अगेन पेज नंबर में जाइए, बॉटम ऑफ द पेज जाइए और जिस भी फॉर्मेट में आपको रोमन नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो आप देखेंगे यहाँ पे रोमन नंबर में आपका पेज नंबर इंसर्ट हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे एस्केप बटन प्रेस करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो आप देखेंगे वन टू, ठीक है, थ्री एंड फोर, मतलब ये रोमन नंबर आ गए हैं। और नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे न्यूमेरिक फॉर्म में आपके पेज नंबर यहाँ पे इंसर्ट हो गए हैं। तो इस ढंग से अगर आपके पास जितने मर्जी पेज नंबर्स हो या आपके जितने मर्जी पेजेस हो, बस आपने ध्यान रखना है कि आपने लेआउट टैब में जाके एक सेक्शंस बना लेने हैं ब्रेक में जाके, और जितने सेक्शंस होंगे आप उस सेक्शन में अलग अलग पेज नंबर इंसर्ट कर पाएंगे अपने हिसाब से।
अब दोस्तों कंप्यूटर सीखना हो गया और भी आसान, क्योंकि हमारी खुद की मोबाइल ऐप आ गई है। हमारी मोबाइल ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से creative learning by ritesh के नाम से। जैसे हमारी मोबाइल ऐप डाउनलोड करेंगे आपको हमारे सारे कोर्सेज मिल जाएंगे जो जो लॉन्च हुए हैं बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। तो जैसे आप हमारे कोर्सेज में यहाँ पे एनरोलमेंट करेंगे आप स्टेप बाय स्टेप सारी वीडियोस देख के अपने सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं और आपको सारी वीडियोस का लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा। मतलब आप एक बार पेमेंट करेंगे और यहाँ पे आप वीडियोस को एक्सेस कर पाएंगे बिल्कुल लाइफ टाइम के लिए। तो अभी कर लीजिए हमारे कोर्सेज में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए।